अरे, आज वीडियो की स्टार्टिंग करते समय ये कुकर क्यों दिखा रही हूँ? और कुकर के अंदर से पापड़ ये कैसे हो सकता है? क्या कुकर में पापड़ बन सकते हैं? ये पॉसिबल है? तो जी हाँ आज मैं आपके साथ पापड़ की ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जो शायद आज से पहले आपने कभी नहीं बनाई होगी। ये साबूदाने के पापड़ है जिसको हम कुकर में बनाएँगे और उसके बाद इसको मैं आपको फ्राई करके दिखाऊँगी। इतने परफेक्ट पापड़ बनेंगे, सिर्फ एक दिन में ये पापड़ बन के तैयार हो जाएँगे। और अगर आप उन लोगों में से हैं जो पापड़ सिर्फ इसलिए नहीं बनाते कि इसमें बहुत मेहनत लगती है, बहुत गैस वेस्ट होती है, तो ये आपके लिए परफेक्ट सोल्यूशन है। मात्र पाँच मिनट की गैस इसको बनाने में लगेगा और कुछ मिनटों का टाइम लगेगा और आपके पापड़ बन के रेडी हो जाएँगे। आप सुबह इसको बनाइए और शाम को आप इसको पूरी फैमिली के साथ एंजॉय कर सकते हैं। और ना सिर्फ इसको बना सकते हैं, सालों स्टोर करके रखिए, बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। आपकी कम मेहनत में आपके साल भर की डिश बन के तैयार हो जाएगी। देखने में एकदम परफेक्ट, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। और इस नवरात्रि आप इसको बनाइए और पूरी नवरात्रि आप इसको बनाकर अपने फलाहार में इसको खाइए और अपनी फैमिली को भी इसको ज़रूर खिलाइए। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर साबूदाना ले लिया था, इसको मैंने रात भर के लिए भिगो दिया था। अभी साबूदाना आप देख सकते हैं बहुत सारा इसमें पानी है। हमेशा जब भी पापड़ बनाने के लिए साबूदाना भिगाए तो इसमें पानी की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा रहेगी और रात भर भिगाने से ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है। एक बड़ी कटोरी भर के साबूदाना था जिसमें मैंने दो ग्लास जितना पानी डाला था। यहाँ पे मैंने आलू लिए हैं, इसको बड़ा बड़ा कट कर लिया है, छील लिया है, धो लिया है। अब सबसे इम्पॉर्टेंट यहाँ पर मैंने ले लिया है कुकर। इस पापड़ को हम कुकर में बनाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर ये भीगे हुए साबूदाने जो हैं मैं यहाँ पे डाल देती हूँ। अब मैंने एक बड़े साइज़ के कटोरे में साबूदाना भिगाया था, आप और ज़्यादा या कम कर सकते हैं अपनी ज़रूरत या चॉइस के हिसाब से। अब ये इसमें डाल दिया। इसके बाद ये जो आलू थे, पाँच से छः मीडियम साइज़ के आलू थे, वो इसमें डाल दिए। आलू चाहें तो आप किसके डाल सकते हैं, मैंने इस तरीके से काट दिया। इसके बाद इसमें लगभग दो ग्लास जितना मैंने पानी डाला और अब इसकी ढक्कन लगा के हमको इसमें दो सीटी लेनी है। दो सीटी हाई फ्लेम में ले लेंगे, इतना काफ़ी होता है इसके लिए। तो फटाफट से इस कुकर को गैस में रख दिया और इसमें सीटी आ गई। पानी ज़्यादा डाला है लेकिन फिर भी पानी हमारा ज़रा सा भी बाहर नहीं आएगा, तो ये फटाफट से हो जाएगा। और इसके बाद इसको गैस से नीचे उतार के ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ठंडा होगा तभी कुकर को खोलें। तो अभी एकदम ठंडा हो गया है। अब मैं कुकर को आपको खोल के दिखाती हूँ। ये देखिए अच्छी तरीके से जो हमारे साबूदाना था वो एकदम गल गया है, एकदम सॉफ्ट हो गया है। अब यहाँ पर ये जो आलू है इसको आप चम्मच से दबा दबा के चाहे तो ऐसे ही फोड़ सकते हैं। अगर आपके चम्मच में अच्छी तरीके से फूट रहा है, बहुत कम बर्तन भिड़ा रही हूँ इसलिए इसी कुकर में पूरा पापड़ बना डालूँगी। अगर आप चाहें तो किसी दूसरे भगोने में, पतीले में इसको शिफ्ट करके और उसमें आराम से इसको फोड़ सकते हैं। लेकिन मैं बहुत ही कम चीज़ें यूज़ करके और बहुत आराम से इजी रेसिपी लेके आती हूँ जिससे किसी को कोई परेशानी ना हो और फटाफट से ये बन जाए।
तो यहाँ पर इसको तोड़ेंगे और अगर इससे नहीं हो रहा है तो आप क्या करें, एक पाव भाजी मैशर ले लें और उससे इस तरीके से इसको मैश कर दें। अगर हम आलू को किसके डालेंगे तो हमको बाद में इस तरीके से तोड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो ऑलरेडी उसमें घुट जाएँगे। तो अच्छी तरीके से आलू को हमको इसमें फोड़ लेना है। और अब जो है धनिया का सीज़न है, बहुत ज़्यादा धनिया आ रही है तो मैं इसमें फ्रेश धनिया का यूज़ कर रही हूँ। इसके साथ मैंने हरी मिर्च को भी काट के रखा हुआ है। सब चीज़ों को अच्छी तरीके से धो लिया और उसके बाद मैंने काट लिया। उपास के लिए बना रहे हैं तो अगर आप धनिया और मिर्च अवॉइड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, पर ये तो हरी कोई खाता है। तो मैंने इसमें धनिया डाल दी, उसके बाद मैं इसमें हरी मिर्च डाल दूँगी। हरी मिर्च की जगह चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं, लाल मिर्च डाल सकते हैं और मिर्च नहीं डालना चाहते तो मत डालें। अब इसको अच्छी तरीके से हमको यहाँ पर मिक्स कर लेना है। ये जो मिक्सचर है ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है तो हमको क्या करना है कि थोड़ा उबला हुआ पानी हमेशा रेडी रखना है। तो मैंने एक बर्तन में पानी उबलने के लिए रख दिया है। जब भी हम किसी भी तरीके के कोई पापड़ बनाएँ तो हमेशा ध्यान रखें कि हमारे पास उबला हुआ पानी अवेलेबल होना चाहिए। जैसे जैसे ये बहुत गाढ़ा होने लगे, इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर दें। तो यहाँ पर ये अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। अब मैं इसमें सेंधा नमक डालूँगी क्योंकि ये उपास के हैं। आप अगर उपास के बिना बना रहे हैं तो नॉर्मल नमक डाल सकते हैं, पर ये डालने से क्या होता है, आप इसको नॉर्मली भी खा सकते हैं और जब आपका व्रत है तो फलाहार के रूप में भी इसको खा सकते हैं। तो मैंने इसको दो तीन मिनट मिक्स कर लिया और ये मुझे काफ़ी गाढ़ा लग रहा है तो मैं इसमें एक गिलास जितना पानी और मिलाऊँगी। अब मैं क्या कर रही हूँ, इसमें मैं जीरा ऐड कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो काली मिर्च भी डाल सकते हैं और मूंगफली को भून के और उसका थोड़ा सा चूरा बना के वो भी इसमें डाल सकते हैं, उसका भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और कुछ नहीं डालना चाहते तो सादे भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो ये हो गए हैं, यहाँ पर मैंने आधा चम्मच जितना इसमें ज़ीरा ऐड कर दिया और पानी भी मैंने रख लिया है गर्म करके। अब पन्नी को मैंने बिछा के रख दिया है। अब बिल्कुल ज़रूरी नहीं है कि आप इस पापड़ को धूप में बनाएँ, आप आराम से अपने टीवी वाले रूम में पंखे के नीचे इस पापड़ को बना सकते हैं। गर्मी के दिन है, ये बहुत जल्दी बन जाते हैं और बहुत आराम से सूख भी जाते हैं। इस पन्नी में कुछ भी तेल वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा थोड़ा ये जो बैटर है इसको इसमें डालें और इसको हल्का सा फैला दें। बहुत ज़्यादा पतला मत करें, नहीं तो अभी तो बन जाएँगे और जब आप निकालेंगे ना तो वो टूटने का डर रहता है। तो थोड़े से इसको मोटा ही रखेंगे, सूखने के बाद ये ऑटोमेटिकली पतले हो जाते हैं। तो फटाफट से ये जितने पापड़ हैं मैं इसको डाल दूँगी और मैं भी इसको धूप में नहीं बना रही हूँ, मैं अपने ड्राइंग रूम में टीवी के सामने इसको बना रही हूँ और फ़ैन को ऑन रखूँगी। शाम तक ये बढ़िया से सूख जाएँगे एकदम। और स्टोर करना है अगर आपको तो सुखाने के बाद आप इसको धूप में रख सकते हैं। अगर धूप में आप बैठ के नहीं बनाना चाहते तो इस तरीके से बना लें और जब ये पन्नी छोड़ दे तो उसके बाद आप इसको धूप दिखा दें। धूप दिखाने से क्या होता है कि इसकी जो शेल्फ़ लाइफ होती है वो बढ़ जाती है और ये बिल्कुल ख़राब नहीं होते, वैसे भी ख़राब नहीं होंगे। तो फटाफट से मैं इन पापड़ों को बना लेती हूँ और जितना मैंने आपको बैटर बताया है एक कटोरी साबूदाना और पाँच से छः आलू का, उसमें ये मीडियम साइज़ के सौ से भी ज़्यादा पापड़ बन गए। छोटे बनाएँगे तो इतने बन जाएँगे, अगर बहुत बड़े बना रहे हैं तो सत्तर अस्सी तो तब भी बन जाएँगे। तो ये मेरे सारे पापड़ जो हैं वो मैंने डाल दिए हैं। अब फ़ैन ऑन करके इसको छोड़ देती हूँ। तीन चार घंटे बाद मेरे ये जो पापड़ हैं ये इस तरीके से सूख गए हैं अच्छी तरीके से। अब ये बिल्कुल भी पन्नी में नहीं चिपकेंगे, मैं आपको निकाल के दिखा देती हूँ। थोड़ा सा आप इस तरीके से पन्नी उठाइए और ये देखिए, आराम से ये निकल गए। क्योंकि मैं तुरंत ही निकाल रही हूँ, अगर मैं इसको कल तक के लिए छोड़ती तो ये अपने आप पन्नी भी छोड़ देते। लेकिन मैं इसको इस तरीके से कर दूँगी और फ़ैन के नीचे इसको रख दूँगी रात भर तो ये पूरी तरीके से सूख जाएँगे। धूप में डाले होते ना तो ये अभी तक पूरे सूख गए रहते थे। पर मेरे यहाँ क्या है कि धूप जो है सिर्फ़ सुबह दो घंटे के लिए आती है तो उस टाइम मैं बना नहीं पाई थी तो मैंने बाद में बनाए। अब मैं क्या करूँगी ना, इसको डाल दूँगी, इसी तरीके से रख दूँगी और कल एक घंटे की जब धूप आएगी तो मैं इसको धूप में दिखा दूँगी तो मेरे ये पापड़ जो है वो परफेक्टली सूख जाएँगे। और नहीं भी धूप दिखाई तो ये ऐसे ही सूख जाएँगे। तो ये देखिए, ये सारे पापड़ सूख के एकदम परफेक्टली बन गए हैं, इतने बढ़िया बने हैं, एकदम ट्रांसपेरेंट बने हैं और एक भी पापड़ मेरा टूटा नहीं। बिल्कुल सही ये पापड़ बन गए हैं, मैं आपको फ्राई करके भी दिखा देती हूँ। कितने आसानी से ये पापड़ बन गए, पाँच मिनट की गैस लगी, दस मिनट का टाइम लगा और ये पापड़ इतने सारे बन के तैयार हो गए। अब मैं इसको पूरे साल भर रखूँगी और नवरात्रि में जब आपका उपवास चल रहा है, आपको दोपहर में भूख लगती है, कुछ हल्का खाना चाहते हैं तो इसको बना के रखें और इसको आप आराम से फ्राई करके खा सकते हैं। बिल्कुल सात्विक है, बिल्कुल आसानी से आप इसको बना के खा सकते हैं, तल के खा सकते हैं, बहुत ही कम टाइम लगता है। और वैसे भी अगर नवरात्रि के लिए नहीं भी बना रहे हैं तो आप साल भर के लिए इसको स्टोर करके रखें। बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही यूनिक रेसिपी है और बहुत ही ईजीली बन के ये तैयार हो जाते हैं। तो इस रेसिपी को अगर आपको पसंद आ गई है तो लाइक कर दीजिए। अभी तक वीडियो को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। Thank you.